जिससे आप गायत्री कहते हैं, जिससे आप दूसरे बहुत से नामों से बुलाते हैं, योग में हम उसे तंत्र योग कहते हैं। शक्त शाली ध्वनियों के गलत उपयोग से गंभीर समस्याएं पैदा हो सकती हैं। कोई एक महिला को कारेक्रम में लेकर आया था और मेरे पास आने से लगभग 6, 7 या लगभग 8 महीने पहले उनकी आवास जा चुकी थी। मंत्रों को विशेश सावधानी से जपना ज़रूरी है। गायत्री एक शक्त शाली प्रक्रिया है। उसकी प्रक्रती बहुत अलग है। यह कोई ऐसी चीज नहीं है जो पूरी तरह व्यक्ति की भीतरी या अध्यात्मिकुन्नती या उस आयाम की और केंद्रित हो। इसमें विभिन्न चीजें शामिल है। इसलिए आम तोर पर यह हर ग्रिहस्त को सिखाया जाता था। कम केंद्रित लोगों को सेहत, खुशाली और जीवन के दूसरे पहलूओं में थोड़ी मदद मिल सके। तो गायत्रि मंत्र गंभीर आध्यात्मिक साधक के लिए जरूरी नहीं है। यह ग्रिहस्त के लिए ठीक है, जिसके लिए आध्यात्मिक प्रक्रिया उसके जीवन का एक पहलू है। ये एक संभावना है अगर इसकी सही दीक्षा दी जाए। हम आम तोर पर ये चीज़े नहीं करते, क्योंकि देवी को छोड़कर यहाँ अध्यात्मिक प्रक्रिया में रस्में बिल्कुल नहीं है। किसी प्रक्रिया को भीतरी बनाना थोड़ा अधिक जटल और सूक्ष्म हैं, पर बाहरी प्रक्रियाओं से कहीं ज्यादा भरोसे मंद है। जब हम भीतरी आयाम रचने के लिए बाहरी प्रक्रिया का इस्तिमाल करते हैं, तो ये प्रक्रिया काल और स्थान की एक सीमा में बंध जाती है हम कुछ चीजें कर सकते हैं और कुछ चीजें नहीं कर सकते आप 24 गंटे आध्यात्मिक रूप से ओन नहीं रह सकते अगर आप किसी बाहरी प्रक्रिया में शामिल हो तो इससे अच्छा पोशन मिलता है पर उससे ज्यादा कुछ नहीं ये एक अच्छी मदद है मदद की बात करें तो मदद करने के कई दूसरे तरीके हैं सबसे बढ़कर जिन्हें याँ दीक्षा मिली है उनकी मदद हम एक बिलकुल अलग तरीके से करते हैं उन्हें बस मदद मांगनी होती है और वो जहां कहीं भी हो वहां मदद मिल जाती है शिक्षकों और स्वयम सेवकों वगरे के द्वारे मदद नहीं उर्जा के रूप में मदद उपलब्ध होती है वो जहां कहीं भी हो इसलिए सभी को हर जगा ये मदद उपलब्ध कराने की हमारी क्षमता के कारण हमने मदद की रसमें स्थापित नहीं की ये मंत्र उन सबसे लोगप्रिये चीजों में से एक है जिनने लंबे समय से देश में किया जा रहा है लंबे समय से मतलब है खास तोर पर पिछले चार हजार सालों में मुझे लगता है आदी शंकर के बाद से उन्होंने इसे बहुत ज्यादा प्रचलित किया क्योंकि जब वो आए तो आम आबादी का एक तरह से पतन हो चुका था इसलिए वो कुछ ऐसा सिखाना चाहते थे जो सभी के लिए हो जैसे आज हमीशा क्रिया सिखा रहे हैं सभी के लिए गायत्री मंत्र एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कई चीजें शामिल है और इसकी प्रक्रिती ऐसी है कि मैं ये नहीं कह रहा कि आज ये महत्वपून नहीं है ये हमेशा महत्वपून रहेगा पर सामाजिक और इसकी बनावट की दृष्टी से ये आधुनिक जीवन में उतना फिट नहीं क्योंकि इसे सच्चाई बनाने के लिए कई चीजें जरूरी है आज के संसार में क्योंकि आज इस धर्ती की एक बहुत बड़ी आबादी एक जगह पर नहीं रहती मैं चाहता हूँ कि आप पीछे मुड़कर हमारे अतीत को देखें 500 साल पहले ज्यादतर लोग अपने पूरे जीवन में उसी जगह उठते थे और उसी जगह सोते थे उसी इमारत में जीवन भर एक दिन भी बहार नहीं जाते थे जीवन ऐसा हुआ करता था आज मुझे लगता है बहुती कम लोग ऐसे हैं मेरे जैसे लोग अगर मैं दो रातों तक एकी बिस्तर पर सोता हूँ तो मुझे लगता है कि ये सोभाग्य है तो वो दिन जा चुके हैं इसलिए चीजों को करने की कुछ रसमें और कुछ तरीकों का महत्व काफी हद तक कम हो गया है मैं ये नहीं कहरा कि मूल साधना का महत्व खत्म हो गया है नहीं लेकिन सामाजिक चीजें बदल गई है परिस्थितियों में बदलाव आया है इसलिए वो प्रक्रियां आसानी से नहीं की जा सकती प्रक्रिया को भीतरी बनाना सबसे अच्छा है भीतरी प्रक्रिया कहीं भी की जा सकती है वो इस पर आधारित नहीं है कि हम कैसी परिस्थिती में कैसे लोगों के साथ हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता तो योग सौ प्रतिशत भीतरी है जिसे आप गायत्री कहते हैं जिसे आप दूसरे कई नाम देते हैं योग में हमें से तंत्र योग कहते हैं आज तंत्र बहुत अजीब तरीकों से प्रकट हो रहा है खास तोर से पश्चिमी देशों में और लोग सोचते हैं अगर कोई तंत्र शब्द कहें तो वो बल अगाम मेल जोल के बारे में सोचने लगते हैं नहीं तंत्र का सीधा मतलब है तकनीक कई तरह के तंत्र होते हैं अगर आप ऐसी तकनीक का उप्योग करते हैं जिसमें बाहरी पदार्थ शामिल है तो उसे तंत्र कहते हैं अगर आप ऐसी तक्नीक का उपयोग करते हैं जिसमें कोई बाहरी पदार्थ शामिल नहीं है अगर वो पूरी तरह भीतरी है तो हम उसे योग कहते हैं अगर आप तंत्रिक प्रक्रियाएं रचना चाहते हैं अभी देवी मंदिर में एक आर्थी हो रही है ये एक तरह का तंत्र है वहाँ पूजा होती है, ये तंत्र है, अभिशेक होता है, ये तंत्र है ये तक्नीके हैं एक तरह का प्रभाव पैदा करने के लिए पर अब अगर आप तंत्र करना चाहते हैं, तो आपको देवी के रूप की जरूरत है इसमें कई बंधन है तंत्र तब उपयोगी है जब लोग खुद कुछ नहीं करना चाहते हों, वो चाहते हैं कि कोई और उनके लिए ये करे तो एक व्यक्टी जिसने ये तंत्र सीख लिया है, वो इसे सब के लिया आसान बनाता है तंत्र का एक खत्रा है, शोशन इस देश में एक शांदार तंत्रिक संस्कृती थी पिछली दो पीडियों में हमने उसे खत्म कर दिया क्योंकि इसमें इतना शोशन होने लगा कि ये बहुत भद्दा बन गया तो हमने सोचा कि इसके बिना ही बहतर है इसलिए पिछली दो पीडियों ने जीवन से रीति रिवास हटा दिये क्योंकि उनसे शोशन हो रहा था तो भीतरी प्रक्रियाएं सुरक्षित हैं कोई आपको प्रेरित कर सकता है कोई आपको किसी शक्तिशाली प्रक्रिया में दीक्षित कर सकता है बस इतना ही है शोशन के लिए कोई जगा नहीं है साथ ही सब कुछ त्यागने की जरूरत नहीं है ये ऐसा ही होगा कि नहने के पानी के साथ छोटे बच्चे को भी फैंक दिया आपको सब कुछ छोड़ने की जरूरत नहीं है ध्यान पूरवक्त संभाला गया तंत्र, ठीक है मैं चाता हूँ कि आप अपना ये बचकाना विचार छोड़ दें तंत्र का मतलब सेक्स है नहीं, इसका कामुकता से कोई लेना देना नहीं है इसमें चीजें करने के लिए बाहरी साधनों या उपायों का उप्योग किया जाता है क्योंकि दोनों योगी और तंत्रिक वैग्यानी को जैसे होते हैं वो ये देखते हैं कि कोई चीज काम कैसे करेगी, शायद वो किसी खास समाज या इतिहास के किसी खास समय के नैतिक मूल्यों में फिट ना हो, उसी कारण शायद उन्हें ये लेबल मिला, उसी वज़े से उन्हें ये लेबल मिला, वरना इसका कामुकता से कोई लेना देना नह सिर्फ आपकी खुशाली नहीं बलकि कई लोगों की खुशाली तो गायत्री मंत्र उसी आयाम से संबंधित है इसमें कुछ गलत नहीं है बस आज यह उतना उपयोगी नहीं है मंत्र एक शक्तशाली प्रक्रिया है लेकिन उनका इस्तिमाल ठीक से होना चाहिए और उनकी दीक्षा ठीक से होनी चाहिए शक्तशाली ध्वनियों के गलत उपयोग से समस्याएं प्यादा हो सकती हैं मैं अमेरिका में था और कोई एक महिला को कारेक्रम में लेकर आया वो साथ दिन का कारेक्रम था और मेरे पास आने से लगभग छे या साथ या लगभग आट महीने पहले वो अपनी आवास खो चुकी थी आवास पूरी तरह जा चुकी थी वो हर डॉक्टर हर एक्सपर्ट को दिखा चुकी थी वो बिलकुल नहीं बोल सकती थी जब वो बोलने की कोशिश करती थी तो बस हवा बहार आती थी ना कि ध्वनी डॉक्टर्स को उनके गले में या वोकल कॉड में कुछ भी गलत नहीं दिखा सब ठीक था पर वो बोल नहीं पाती थी तो जब कुछ नहीं मिला तो वो स्वाभाविक रूप से कहने लगे कि कोई पॉलिप हो सकता है ये हो सकता है वो हो सकता है शायद किसी तरह की गठिया वगर हो और कोई सरजरी की सलाह देने लगा कुछ नहीं मिला तो वो खोल कर देखना चाहते थे इसलिए वो उन्हें मेरे पास लेकर आए तो मैंने उनके उर्देखा और उनसे पूछा क्या आप कोई साधना करती हैं कोई आध्यात्मिक प्रक्रिया क्या आप कोई मंत्र जाप करती हैं उसके बाद मैंने कहा ठीक है आप कारेक्रम कीजी देखते हैं एक, दो, तीन दिन बीट गए वो बेचैन होने लगी क्योंकि उनकी आवाज वापस नहीं आई और मैंने उनकी वोकल कॉर्ड के बारे में एक भी शब्द नहीं कहा तो चौते दिन तक वो बहुत बेचैन थी उसके बाद वो फिर आए और मैंने फिर उनसे पूछा क्या आप कोई मंतर करती हैं जब मैंने उनके उर देखा तो मुझे लगा क्योंने जरूर कुछ किया है उन्हें देखकर मेरे लिए बहुत स्पष्ट हो गया क्योंने कुछ किया है उन्होंने कहा नहीं फिर मैंने पूछा, कि आप किसी मंतर के प्रभाव में आई थी? कि आप कहीं गई थी, जहाँ शक्तिशाली मंतर जाप हो रहा था, और कि आप उससे प्रभावित हुई थी? उन्होंने कहा, नहीं. अन्तिम दिन वो बहुत बेचैन थी. उसके बाद फिर मैं उनसे मिला और मैंने कहा देखे आपने जरूर कुछ किया होगा या आप कुछ मंतरों के प्रफाव में आई होंगी मुझे बताईए आपने पिछले साल क्या किया था डेड़ साल पहले आप कहां कहां गई थी तब उन्होंने कहा वो लिखती थी वो बोल नहीं सकती उन्होंने लिखा मैंने मैंने गायत्री जाप किया था ओ मैंने कहा आपने गायत्री कहां सीखा उसने कहा मैं भारत गई थी और मैं वहां से एक सीडी लाई थी जब भी मैं काम पर जाती हूँ अट्लांटा का ट्रैफिक ऐसा है कि उन्हें आफिस पहुंचने में धाई गंटे लगते हैं और जब वो ट्रैफिक में फसी होती हैं तो वो इस तरह गायत्री करती हैं जब ट्रैफिक नहीं होता जब वो ड्राइव करती हैं तो वो गायत्री को छोड़ देती हैं जब उनके पास वक्त होता है तो वो बस साथ-साथ दोहराती हैं, वो एक अमेरिकी हैं, आप जानते ही हैं वो किस तरह मंत्र दोहराएंगी, शायद खुद सीडी ही गलत हो, और सबसे बड़ी बात है कि वो अमेरिकी हैं, संस्कृत के शब्द वो आसानी से नहीं बोल कि नहीं नहीं, मैं अमेरिका के बारे में टिपणी नहीं कर रहा, अगर आपने भारत की भाषाएं नहीं बोली हैं, तो संस्कृत बोलना बहुत मुश्किल होगा, तो तब मैं जान गया कि उन्होंने गायतरी का गलत उपयोग किया है, मैंने कहा देखिए, अगर तीन महीनो के लिए आप आकर हमारे साथ भारत में रहती हैं, तो हम कोशिश करेंगे, कोई गैरंटी नहीं है, हम एक प्रयास करेंगे और देखेंगे, वो यहां आई और हमने उन्हें एक पूरी प्रक्रिया दी, तीन महीनों में उनकी आवाज लगभग 70 प्रतिशत लोट आई, तब 30 प्रतिशत आवाज नहीं थी, 30 प्रतिशत नहीं होने का मतलब है, मैंने सबसे पहले उन्हें कहा, देखें, बोलने की कोशिश मत कीजिए, दिन में आप ज्यादा से ज्यादा एक घंटा बोल सकती हैं, बाकी समय मत बोलना, धीरे धीरे वो ठीक हो गई, फिर भी अगर उनक भग 90 प्रतिशत ठीक हो गई, पर फिर उन्हें पता चला, कि अगर वो गुस्सा हो जाती, तो उनकी आवास चली जाती, मैंने कहा, यह अच्छा है, इसे इसी तरह रहने देते हैं, जब आप गुस्सा होते हैं, तो कम से कम आप अपनी आवास खो देते हैं, कम से कम आप तीन साड़े तीन साल की साधना से लगभग 99 प्रतिशत ठीक हो गई थी, तो मंत्रों का जाप, खास सावधानी, सही निर्देशों और मार्क दर्शन के साथ करना चाहिए,